निल कमल सिंग जी हाँ भूचपुरी के एक उभरते हुए गायक जिनसे भूचपुरी को बहुत जादा उमीदे थी लेकिन ये क्यार इन्होंने तो वो किया जिसकी उमीद किसी को नहीं थी अपनी सस्तिय लोक प्रियता को इस तरह भुनाएंगे निल कमल ये तो सोचा ही नहीं गया था निल कमल को ये सोचना चाहिए था कि आज कल वो एक छोटे कलाकार नहीं रह गया है दो सो तीन सो मिलियन क्रॉज कर जाते हैं उनके गाने लेकिन निल कमल ने इतनी ओची हरकत की जिसकी किसी को उमीद नहीं थी अक्षरा सिंग के उपर उन्होंने इस तरह से भद्दा गाना गाया वो कोई नहीं सोच सकता जी हाँ इस तरह की उमीद आपको तो हम बता तक नहीं सकते कि गाने के बोल क्या है बहुत ही घटिया बहुत ही गंदा और बहुत ही ओच्छा इस तरह की उमीद निल कमल से इसलिए भी नहीं थी क्योंकि निल कमल एक बहुत ही बहतरीन गायक है और उनके कई ऐसे गाने हैं जो आज कल मार्केट में बज रहे हैं और आने वाली जेनरेशन को वो बहुत अच्छे गाने दे सकते थे लेकिन नील कमल ने जो किया है उसकी उम्मीद किसी को नहीं थी वैसे नील कमल के इस कारनामे की हर जगे थूतू हो रही है वो होनी भी चाहिए वो होनी भी चाहिए क्योंकि नील कमल जैसे एक्टरों को सोचना चाहिए गायकों को सोचना चाहिए को वो इस तरह की ओच्छी हरकत किसी के साथ किसी भी औरत के साथ नहीं कर सकते क्या वो अपनी मा, बेहन, बेटी या फिर रिस्तेदार की किसी भी औरत के लिए ऐसा वर्ड यूज़ कर सकते हैं जो उन्होंने अक्षरा सिंग के लिए किया अक्षरा और पवन की दुश्मनी एक अलग वेकी हैं उसे अपनी लोकुप्रियता के लिए भुनाना सही बात नहीं है अक्षरा क्या कर रही हैं क्या नहीं कर रहींगी सभी जानते हैं वैसे बाई दवे हम आपको बता दे नील कमल कि आपको कोई हक अधिकार नहीं पहुंसता कि आप अक्षरा सिंग जैसी बहतरीन अभीनेतरी बहतरीन डांसर को इस तरह के कमेंट करे या फिर इस तरह के गाने का अभी उन तक पहुशने के लिए आपको अच्छे खासी सीडियां चाहनी पढ़ेंगी आप क्या सोचते हैं इस बारे में और क्या नील कमल को अक्षरा स से लाइव आकर माफी मांगने चाहिए भूचपुरी जगत की होट और मसाले दार गौसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिलकुल नब होगी